और स्वच्छ भारत मिशन के 2.0 का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुभारंभ कर रहे हैं।
यहाँ पे कार्यक्रम में उपस्थित हैं और देश के कोने कोने से तमाम सारे शहरी निकायों से जुड़े हुए डिजिटल माध्यम से हजारों की संख्या में भाइयों एवं बंधुओं, आज शहरी निकायों के लिए एक बहुत आज़ादी के अमृत महोत्सव वर्ष में बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, जब आज हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा दो महत्वाकांक्षी मिशंस का शुभारंभ किया जाएगा। माननीय प्रधानमंत्री जी ने जब 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत शहरी और 25 जून 2015 को Atal mission for urban rejuvenation and transformation AMRUT योजना का शुभारंभ किया था, तो सर हमने आपसे एक ट्रांसफॉर्मेशन, शहरों का कैसे कायाकल्प होगा, इसका मंत्र लिया था, रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म। हमने सर से मंत्र लिया था स्किल, स्पीड और स्केल। और अब जब हमने माननीय प्रधानमंत्री जी को लाल किले के प्राचीर से 15 अगस्त 2021 को राष्ट्र के को संबोधन में सुना कि कायाकल्प नहीं बल्कि संतृप्तता, कंप्लीट सेचुरेशन, उसके तरफ आगे बढ़ना है, तो देखा कि माननीय प्रधानमंत्री जी पिछले 20 सालों से जब से गुजरात में उन्होंने राज्य का बागडोर संभाला, तब से उनका जो संकल्प और उनकी जो एक दूरदर्शी सोच थी वो आज हमारे देश को, पूरे देश में हमारे जो शहरी इलाके हैं उनके लिए इस प्रकार के ऐसे कार्यक्रम लेकर के आ रही है। तो आज हम इस अवसर पर अपने माननीय प्रधानमंत्री जी का अभिनंदन करते हैं। आज उनके कर कमलों से ये दो बहुत ही महत्वाकांक्षी योजनाओं का शुभारंभ होगा। मैं निमंत्रित करता हूं अपने माननीय शहरी आवासन एवं शहरी कार्य मंत्री जी को कि वो आकर के स्वागत भाषण करें। माननीय शहरी कार्य मंत्री जी।
माननीय प्रधानमंत्री जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल में मेरे साथी गजेंद्र सिंह शेखावत जी, कौशल किशोर जी, विश्वेश्वर टुडू जी, हमारे मंत्रालय में सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा जी और देश के विभिन्न राज्यों के शहरी विकास मंत्रियों सहित सभी सम्मानित डिग्नेटरीज जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप सबका मैं स्वागत करता हूं।
SwachhBharatMissionUrban2.0 एवं अमृत 2.0 के इस उद्घाटन अवसर पर आप सभी का स्वागत। माननीय प्रधानमंत्री जी, 15 अगस्त 2014 को लाल किले से स्वच्छ भारत मिशन के द्वारा महात्मा गांधी जी की 150th 150वीं जयंती मनाए जाने तक भारत को ओपन डेफिकेशन फ्री करने की घोषणा की थी। ये जर्नी बहुत पहले से ही शुरू हुई थी। As a student of history मुझे याद है कि 1916 में जब महात्मा गांधी जी बनारस हिंदू कॉलेज में एक गैदरिंग को एड्रेस कर रहे थे तो उन्होंने स्वच्छता पे जो कहा था और जो वो जन आंदोलन चाहते थे वो कुछ अधूरा रह गया। इस महीने माननीय प्रधानमंत्री जी के मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के रूप में देश के को नेतृत्व देते हुए 20 साल पूरे हो रहे हैं। ये माननीय प्रधानमंत्री जी का विजन है कि जिन विषयों पर पहले देश की नीतियों में स्थान नहीं मिलता था वो आज देश के समग्र विकास का माध्यम बन रहे हैं। स्वच्छ भारत मिशन में हमने सफलता इसलिए नहीं पाई कि हमने शहरी क्षेत्र में 73 लाख शौचालय बना दिए या हमने वेस्ट प्रोसेसिंग कैपेसिटी को 2014 में जो 18% थी उसको हम 70% तक ले आए, या तीन हज़ार, तीन हज़ार तीन सौ से अधिक शहर ओडीएफ प्लस हो गए हैं, या 960 ने ओडीएफ प्लस प्लस का दर्जा हासिल किया है। सफलता मैं समझता हूं हमने इसलिए पाई कि आपने ये प्रोजेक्ट ऑफ द गवर्नमेंट या सरकारी प्रोग्राम को एक जन आंदोलन में बदल दिया है। ये कार्य जो 2014 में शुरू हुआ था और जिसका आज हम फेज 2 एसबीएम 2.0 और अमृत 2.0 आप लॉन्च करने जा रहे हैं, इसकी नींव आपने पहले ही डाल दी थी। गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में आपने महात्मा गांधी स्वच्छता मिशन की शुरुआत की थी और निर्मल गुजरात मिशन के रूप में एक जन आंदोलन का सूत्रपात किया था। देश के इतिहास में यह शायद पहली बार था जब बापू की धरती से बापू के बाद किसी जन नेता ने स्वच्छता को जनसेवा और विकास में विजन के रूप में आगे रखा।
निर्मल गुजरात अभियान स्वच्छता, सैनिटेशन और वेस्ट मैनेजमेंट की दिशा में गुजरात की धरती में एक ऐसा अभिनव प्रयोग था जिसने गुजरात और आगे चलकर देश के विकास को नया आयाम दिया। निर्मल गुजरात अभियान राजनीतिक निर्मलता का भी एक नया अध्याय था जिसने सियासी नफा नुकसान से अलग मुद्दों को भी शासन और सरकार में महत्व देने की शुरुआत की। आपने मुख्यमंत्री रहते हुए गुजरात में अर्बन ईयर इनिशिएटिव शुरू किया।